Welcome back दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ। अभी रिसेंटली मेरे एक सब्सक्राइबर ने मेरे को मैसेज किया, मुझे कमेंट में लिखा उन्होंने कि उनके पास ऐसी डीटीएच की पावर सप्लाई थी जिसमें कि ये जो आईसी लगी हुई है इसके अंदर में, ये वाली, ये ख़राब हो गई थी और ये आईसी इसमें वाइपर 22 लगी होती है। तो उन्होंने कहा कि मैं मार्केट से वाइपर 22 की आईसी ला के मैंने इसमें लगा दी और लगाने के बाद में जब मैंने सप्लाई को पावर ऑन किया तो वो आईसी फुल शॉर्ट हो गई पावर देते ही। उसके बाद वो बोले कि मैंने उसकी डेटा शीट चेक किया और जो आईसी इसमें पहले से लगी हुई है, यानी कि इस पीसीबी का जो पिन आउट है, उन्होंने ये सारा पिन आउट चेक किया और वाइपर 22 आईसी का पिन आउट चेक किया तो वो आईसी के पिन आउट बिल्कुल डिफरेंट है। यानी कि जो वो मार्केट से लाए थे वाइपर 22 उसका पिन आउट अलग है और जो इसमें आईसी लगी हुई थी वाइपर 22 उसका पिन आउट अलग है। तो इसलिए वो आईसी उन्होंने इसमें लगाई और वो काम नहीं की और बल्कि वो आईसी भी ख़राब हो गई उनकी। तो दोस्तों ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे क्या कारण है, आज इसी बात को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। अब दोस्तों अगर आप इस डीटीएच सप्लाई में देखेंगे तो इसके अंदर में ये आईसी जो लगी हुई है ये है वाइपर 22। जैसा कि ये स्क्रीन में फ़ोटो आ रही है, आप इसमें देखिए ये वी आई पी ट्वेंटी टू लिखा है, यानी कि वाइपर 22 ही बोलते हैं इसको मार्केट में। तो अगर आपकी भी किसी सप्लाई में ये आईसी ख़राब हो जाती है और अगर आप मार्केट से वाइपर 22 ला के उसमें लगा देते हैं तो ये हो सकता है कि आपकी आईसी लगाते ही ख़राब हो जाए या ना चले या कुछ भी दिक्कत उसमें हो सकती है। उसका कारण क्या है दोस्तों कि ये वाइपर 22 नंबर में दो अलग अलग तरह की आईसी आती हैं। अब मेरे जो सब्सक्राइबर थे जिन्होंने मेरे को कमेंट किया था, उन्होंने उस कमेंट में ये लिखा था कि सर इसकी पिन आउट बिल्कुल अलग हैं, तो इसका मतलब ये आईसी कोई और है, लेकिन जो बनाने वाली कंपनी है उसने गलती से इसके ऊपर वाइपर 22 प्रिंट कर दिया है। तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि जो बनाने वाली कंपनी होती है वो लाखों करोड़ों पीस बनाती है एक एक बार में। तो अगर वो इस तरह की प्रिंटिंग मिस्टेक करेंगे तो उनके लिए बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी। तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है। एक्चुअल में ये वाइपर 22 के नाम से ही दो अलग अलग आईसी आती हैं और दोनों के पिन आउट जो हैं वो अलग अलग हैं। तो पहले मैं आपको वाइपर 22 की डेटा शीट में क्या पिन आउट है वो दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये वाइपर 22 ए की डेटा शीट है और इसका जो पिन आउट है, अगर आप ये देखेंगे कि इसकी जो 5 6 7 8 जो पिनें हैं, ये चारों पिनें आपस में शॉर्ट होती हैं, क्योंकि ये सारी पिनें जो हैं ड्रेन के लिए होती हैं। तो अगर आप मल्टीमीटर से चेक करेंगे तो ये चारों पिनें आपको शॉर्ट मिलेंगी यहाँ पे। और इस तरफ देखें तो 1 और 2 नंबर ये सोर्स की पिनें हैं, तो ये दोनों आपस में आपको शॉर्ट मिलेंगी। और उसके अलावा 3 नंबर पे फीडबैक और 4 नंबर ये वीसीसी की पिन है इसकी।
ये तो जो एक्चुअल वाइपर 22 आईसी आती है उसकी ये डेटा शीट है, उसका ये पिन आउट है। लेकिन जो आईसी दोस्तों इसके अंदर लगी हुई है, ये वाली आईसी को अगर आप देखेंगे, पहले तो अगर आप इस फोटो में ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ये वाइपर 22 और उसके नीचे भी एक नंबर लिखा है जी एफ तेरह अस्सी बाईस। तो वाइपर नाम से दो अलग अलग आईसी आती हैं, एक पे सिर्फ आपको वाइपर बाईस ए लिखा मिलेगा और दूसरी जो आईसी जो इस डीटीएच की सप्लाई में लगती है उसमें वाइपर 22 के नीचे जी एफ तेरह अस्सी बाईस ये नंबर साथ में लिखा होता है। अब ये जो इसमें जो आईसी लगी हुई है, अगर इसकी हम पिन आउट देखें दोस्तों, तो मैं इस पे आपको इसकी पिन आउट बना के बता देता हूँ। ये जो वाइपर 22 है जी एफ तेरह अस्सी बाईस, ये इस नंबर की जो आईसी है दोस्तों, इसका अगर आप पिन आउट ढूंढेंगे ऑनलाइन गूगल पे कहीं भी सर्च करेंगे वो आपको नहीं मिलेगा, वो अवेलेबल ही नहीं है वहाँ पे कहीं भी। तो इस आईसी का पिन आउट जो है मैंने इसी सप्लाई से देख के सारी पिनों को और फिर इसका पिन आउट मैंने ढूंढा है। तो इसका पिन आउट कैसा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये हमारी आईसी हो गई, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये इसकी आठ पिनें हो गई। ठीक है दोस्तों, अब इसकी ये जो सात और आठ नंबर पिन है ये इसकी पिन है ड्रेन की। अब ये इसमें भी ड्रेन है दोनों में, सात और आठ में, लेकिन इसकी बाकी की दो पिनें भी ड्रेन है, जबकि यहाँ पर ऐसा नहीं है। ये जो छः नंबर पिन है ये इसकी सोर्स पिन है, जबकि इसमें सोर्स इस तरफ है। और ये जो पाँच नंबर पिन है इसकी, ये है इसकी फीडबैक की पिन। इसकी फीडबैक पिन कहाँ है? तीन नंबर पे। अब हम इस तरफ आ जाते हैं। इसकी जो सबसे पहली पिन है दोस्तों ये है इसकी स्टार्टअप, ये स्टार्टअप पिन है जो कि एक हाई वैल्यू की रेजिस्टेंस लगा के मेन डीसी कैपेसिटर के पॉजिटिव पे कनेक्ट होती है, यानी कि इस इस पिन पे स्टार्टअप रजिस्टर कनेक्ट होती है हमारी। दो नंबर जो पिन है वो इसकी वीसीसी पिन है, तीन नंबर जो पिन है वो इसकी ग्राउंड है, और चार नंबर पिन इसकी कनेक्टेड ही नहीं, नो कनेक्शन है, यहाँ कोई कनेक्शन नहीं है। अब दोस्तों अगर आप इन दोनों आईसी के पिन आउट को देखेंगे तो आपको कितना बड़ा डिफरेंस दिख रहा है। इसमें ये चारों पिनें शॉर्ट हैं वाइपर 22 में, ये आपकी वाइपर 22 है, और ये आपकी वाइपर बाईस जी एफ तेरह अस्सी बाईस है। तो अब इसमें अगर आप पिनों का डिफरेंस देखेंगे, इसमें ये दो पिनें तो मैच कर रही हैं बस, ये वाली सात और आठ। उसके अलावा छः नंबर पिन पे इसमें सोर्स है, पाँच नंबर पे फीडबैक है, जबकि यहाँ वो भी ड्रेन में है। और चार नंबर इसकी कनेक्टेड ही नहीं है, इसकी चार नंबर पिन वीसीसी की पिन है। तीन नंबर यहाँ ग्राउंड है लेकिन यहाँ फीडबैक है। दो नंबर यहाँ वीसीसी है लेकिन इसकी एक और दो नंबर सोर्स है, जबकि यहाँ एक नंबर पिन स्टार्टअप पिन है। तो सोर्स पिन जो है वो कहाँ कनेक्ट होती है? वो ग्राउंड पे कनेक्ट होती है मेन डीसी कैपेसिटर के ग्राउंड लाइन पे। और यहाँ क्या हो रहा है, ये मेन डीसी कैपेसिटर के पॉजिटिव लाइन से कनेक्ट हो रही है। तो ये बिल्कुल ही सप्लाई उल्टी हो गई इसमें। तो इसलिए अगर इस आईसी की जगह पे आप ये वाली लगा देंगे तो ये आईसी आपकी तुरंत ही ख़राब हो जाएगी और आपकी एसएमपीएस काम नहीं करेगी। अगर आप वाइपर 22 आईसी बदल रहे हैं किसी भी सर्किट में तो आप ये ज़रूर देखें एक बार कि क्या उसकी ये चारों पिनें आपस में शॉर्ट हैं कि नहीं हैं। या अगर आपकी आईसी फटी नहीं है, ब्लास्ट नहीं हुई है, उसका नंबर आप पढ़ सकते हैं, तो आप उसमें ये देखें कि उसमें सिर्फ वाइपर बाईस ए लिखा हुआ है या वाइपर बाईस जी एफ तेरह अस्सी बाईस भी लिखा है। अगर तेरह अस्सी बाईस लिखा है तो आपको यही आईसी लगानी है, उसकी जगह ये वाली नहीं लगेगी। और अगर तेरह अस्सी बाईस नहीं लिखा है तो आपको ये वाली आईसी लगानी है जिसमें चारों पिनें आपस में शॉर्ट हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि जो मेरे दोस्त ने मुझे कमेंट किया था उनको तो ये बात समझ में आ गई होगी, और उसके साथ साथ आप में से भी काफ़ी दोस्तों को ये नई चीज़ समझ में आई होगी कि अगर आप वाइपर 22 लगा रहे हैं तो वाइपर 22 में दो अलग अलग तरह की आईसी आती हैं। एक पे सिर्फ वाइपर बाईस ए लिखा होता है और दूसरी पे वाइपर बाईस जी एफ तेरह अस्सी बाईस लिखा होता है। इन दोनों को आप आपस में बदल नहीं सकते हैं। जहाँ पर तेरह अस्सी बाईस लिखा है वहाँ तेरह अस्सी बाईस वाली आईसी लगेगी, और जहाँ वाइपर बाईस लिखा है सिर्फ, वहाँ सिर्फ वाइपर बाईस वाली ही आईसी लगेगी। दोस्तों अब मैं आपको दोनों आईसी एक बार दिखा देता हूँ कि उनको देखने में कैसा डिफरेंस दिखता है। देखिए दोस्तों, ये दोनों अलग-अलग आईसी हैं, जैसे कि अब इसमें आप फोटो में देख पा रहे हैं। ये वाली जो मेरी आईसी है ये है आपकी वाइपर बाईस ए जी एफ तेरह अस्सी बाईस, ये आप देख रहे हैं इसके नीचे लिखा हुआ है ये नंबर। और ये जो दूसरी आईसी है ये वाइपर बाईस ए है ये भी, लेकिन इसके नीचे तेरह अस्सी बाईस नहीं लिखा है। अब दोस्तों मैं आपको एक बार इनकी कंटिन्यूटी चेक कराता हूँ। सबसे पहले मैं ये वाइपर बाईस आईसी ले रहा हूँ। इसकी पिन आउट अगर आप देखेंगे कि इसकी पिन नंबर एक और पिन नंबर दो जो है वो आपस में शॉर्ट होंगी, क्योंकि वो दोनों सोर्स पिन है। तो हम ये पिन नंबर एक और पिन नंबर दो पे देख लेते हैं। देखिए कंटिन्यूटी आ रही है यहाँ पर।
तीन नंबर और चार नंबर पे कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही है। इसी तरह इसकी इस तरफ की जो चारों पिनें हैं ये भी आपस में शॉर्ट हैं, क्योंकि ये सारी पिनें ड्रेन हैं। तो हम इस आईसी को घुमा के इसकी पाँच छः सात आठ पिन पे कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं। देखिए ये पाँच पे मैंने मल्टीमीटर की लीड लगा दी, छः छः पे कंटिन्यूटी आ रही है, सात पे भी आ रही है और ये आठ पे भी आ रही है दोस्तों। तो ये तो हमने वाइपर बाईस को चेक कर लिया। अब हम दोस्तों ये वाइपर बाईस है जो जी एफ तेरह अस्सी बाईस वाली आईसी है, इसकी पिन आउट देख लेते हैं कि ये कहाँ कहाँ कंटिन्यूटी दे रहा है हमें। देखिए ये आईसी हो गई हमारी। अगर इसकी पिन आउट हम देखें यहाँ तो सात और आठ जो हैं इसकी शॉर्ट होनी चाहिए। तो हम सबसे पहले सात और आठ नंबर पिन को देख लेते हैं। ये हो गई सात नंबर पिन और ये है आठ, तो इस पे कंटिन्यूटी हमें आ रही है। लेकिन इसमें आपको छः नंबर पे कंटिन्यूटी नहीं मिलेगी, पाँच नंबर पे भी नहीं मिलेगी, ना पाँच पे मिल रही है ना छः पे मिल रही है, सात पे मिल रही है। इसी तरह इसकी जो इस तरफ की पिनें हैं एक दो तीन चार, तो एक नंबर पिन की दो नंबर से कोई कंटिन्यूटी नहीं है, जबकि वाइपर बाईस में एक और दो नंबर पिनें सोर्स थी और वो दोनों में कंटिन्यूटी थी। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ कोई कंटिन्यूटी नहीं है, तीन नंबर पे भी नहीं है और चार नंबर पे भी नहीं है। यानी कि एक दो तीन चार जो चारों पिनें हैं इसमें से कोई भी आपस में कंटिन्यूटी नहीं दे रही है, लेकिन सात और आठ नंबर जो है ये कंटिन्यूटी दे रही हैं और छः और पाँच नंबर पे कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही है दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों आपने देखा कि ये दोनों आईसी में काफ़ी डिफरेंस है। तो जहाँ भी अगर आपको ये वाली आईसी मिलती है जिसमें तेरह अस्सी बाईस नहीं लिखा है तो वहाँ सिर्फ यही लगेगी, उसकी जगह ये नहीं लगा सकते। और अगर आपकी आईसी में जी एफ तेरह अस्सी बाईस नीचे लिखा है तो आप वहाँ यही लगाएंगे, उसमें ये वाली आईसी नहीं चलेगी। तो इस बात का दोस्तों आप बिल्कुल ध्यान रखें कि आपस में आप इन आईसीज को बदल नहीं सकते हैं, एक की जगह पे दूसरी नहीं लगेगी। अगर आप लगाएंगे तो आपकी आईसी ख़राब हो जाएगी और आपकी सप्लाई ठीक नहीं होगी उससे। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये जो डिफरेंस है वाइपर बाईस में जो दो वेरिएंट आते हैं इनके बारे में अब आप अच्छे से समझ गए होंगे और आगे से ऐसी गलती नहीं करेंगे कि आप कोई गलत आईसी लगा दें उसकी जगह पे। तो इसके बारे में अगर आपका कोई और सवाल हो दोस्तों तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए। और दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है, ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको ज़रूर लाइक करें। मैं आपको जल्दी ही अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।